उत्तराखंड में अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों के साथ साथ विंटर गेम्स भी होने वाले हैं। विंटर गेम्स के लिए पर्यटन विभाग की तैयारी जोरों पर है। भारतीय ओलंपिक संघ ने 28 जनवरी 2025 से 14 फरवरी 2025 तक राष्ट्रीय खेलों का कार्यक्रम तय किया है। इसके साथ ही प्रदेश में विंटर गेम्स भी कराए जाएँगे, जो हर साल ओली में कराए जाते हैं। इन खेलों के लिए पर्यटन विभाग ने अभी से ही योजना बनानी शुरू कर दी है। ओली में खेलों की तैयारी के तहत संसाधन दुरुस्त किए जा रहे हैं। पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज का कहना है कि इस साल होने वाले विंटर गेम्स में पर्यटन विभाग स्क्रीनिंग प्रतियोगिता के लिए रोपवे की व्यवस्था दुरुस्त करने जा रहा है। तो उत्तराखंड में अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों की तैयारी शुरू कर दी गई है। विंटर गेम्स के लिए पर्यटन विभाग की तैयारी इस समय जोरों पर चल रही है और पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज का बयान भी इसको लेकर सामने आया, जहाँ उन्होंने कहा कि होली में विंटर गेम्स होंगे और उसको लेकर तैयारियाँ चल रही हैं।
विंटर गेम्स के लिए तो तैयारियाँ हैं निश्चित रूप में, जैसा कि आपने पूछा, माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा उसकी तैयारियाँ हैं और हम चाहेंगे विंटर गेम्स के साथ साथ हम लोग जो है स्नो की, जैसे स्कीइंग हो गया और भी स्नो के जो हमारे पहाड़ों में स्कीइंग होती है उसको भी हम करें और उसके लिए जो प्रॉपर क्लाइमेट है और प्रॉपर उसके लिए व्यवस्था है, चाहे वो हमारे रज्जू मार्ग की हो, रोपवेज की हो, वो सब व्यवस्था की जा रही है।
तो उत्तराखंड में अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों की तैयारियाँ जोरों पर चल रही है, जहाँ पर विंटर गेम्स के लिए पर्यटन विभाग पुरजोर पर तैयारी कर रहा है। और आपने पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज को भी सुना, जहाँ पर उनकी ओर से कहा गया कि विंटर गेम्स के लिए जो है तमाम व्यवस्थाएँ यहाँ पर पुख्ता की जा रही हैं। haridwar में गंगा का जलस्तर इस समय चिंता का विषय बन गया है। सालाना सफाई के लिए ऊपरी गंगा नहर के बंद होने से कम होने का।